टीम इंडिया के तेज गेंदबाजों ने England के top order को किया तहस नहस तो Virat Kohli और कप्तान Rohit Sharma के रिएक्शन देखने लायक थे। जी हां दोस्तों, दरअसल आज टीम इंडिया के बल्लेबाज कोई खास बड़ा स्कोर नहीं बना सके थे, जिसकी वजह से England को सिर्फ 230 रनों का छोटा सा टारगेट मिला। लेकिन हमारे तेज गेंदबाजों ने उम्मीद नहीं छोड़ी और Mohammad Shami और Bumrah ने मिलकर England के top order को हिलने तक नहीं दिया और सिर्फ उनतालीस के अंदर अंदर ही उनके चार विकेट चटका दिए। Jonny Bairstow, David Malan, Joe Root और Ben Stokes एक एक करके पवेलियन लौटते गए और टीम इंडिया के खिलाड़ियों के रिएक्शन देखने लायक थे। Virat Kohli से लेकर कप्तान Rohit Sharma हर कोई खुश नजर आ रहा था, क्योंकि कम स्कोर के बावजूद Bumrah और Shami ने जिस तरह से टीम इंडिया की इस मैच में वापसी करवाई वो काबिले तारीफ है। पता नहीं क्यों Shami को पहले तीन मैचों में playing eleven से बाहर रखा गया। दोस्तों, क्या Bumrah के साथ Shami को इस पूरे World Cup में playing eleven में जगह मिलनी चाहिए? आपका इस पर क्या कहना है, आप भी कमेंट जरूर करें।